हलो एड वेलकम टू प्रिंस अवस्तिक फोटाउग्रफी और आज का ट्रोडियल बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है आपके लिए क्योंकि मैल लेकर के आया हूँ आपके लिए प्रियुआं मैं फोटोशॉप रॉड प्लगिं का प्री सेट जो ब्राॉन कलर की कलर ग्रेट करेगा आपकी पॉट्रेट पर या किसी भी तरीके की इमेजस पर आप उसको अपलाई करके और और उसको मजा ले सकते हैं तुम मैं बिना किसी देरी के माह 했 उरू करूँधा उसस लिंक भी डिस्क्रिप्शन बाक्स में है, आप उन्हें डाउलोड कर सकते हैं, तो बिना किसी दिरी के मैं शुरू करूँ का, साथ मैं आपसे खहता चलूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब ने किया तो प्लीज सस्क्राइब करें, लाइक करें, कमेंड करें, श चुरू करेंगे किस तरीके से हम RAW प्रिसेट को अपलाई करते हैं, यह भी जानेंगे, तो सबसे पहले हम कमांड या कंट्रोल या प्रेस करेंगे, दूप्लिकेट लेयर बनाएंगे, इसके बाद कैमरा RAW फिल्टर ओपन करेंगे, यहां पर आपका फिल्टर ओपन हो तो यहां पर मैंने ब्राउन देख रहे होंगे लिखा हुआ है, यह प्रिसेट मैंने सेप करके रखा हुआ है, तो इसे simply हम लोड कर लेंगे, और क्या होगा, आपका प्रिसेट यहां पर अपलाई होता नजर आ रहा है, तो इसे मैं OK कर दूँ, तो before and after आप देखेंगे, ब यह प्रिसेट अपलाई करके दिखाऊंगा, तो चलते हैं, दूसरी इमेज पर कंट्रोल जे कमांड जे करेंगे, कैमरा और फिल्टर उपन करेंगे, और simply फिर से लोड सेटिंग्स पर आके अपने प्रिसेट अपलाई करेंगे, यहां पर देखें, तो यहां पर देखें, बहुत अच्छे से smartly work हो चुका है, अगर आप इसमें कुछ changes या exposure से या brightness से लेकर करना चाहते हैं, तो आप अपनी तरफ से manually या increase कर सकते हैं, तो यहां पर तोड़ा सा exposure में ने pop-up कर दिया, तो before and after आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे से preset applied है, यहां पर देखेंगे, ए view saturation में जा करके या color panel में जा करके आप change करते हैं, तो बड़ा time लगता है, तो यह उसके लिए बहुत easier माध्यम हो सकता है, कि आप simply load करेंगे यहां से भी, और फिर से अपना preset apply करेंगे, और देखेंगे, जो cyan color था वो बिल्कुल से यहां पर जा चुका है, तो before and after, before and after, लाई होते नज़र आ रहा है, लास्ट इमेज है यहां पर इस पर भी में करके आपको दिखाऊंगे, तो command ये, control ये, प्रस करेंगे, camera raw filter open करेंगे, और load settings में आएंगे, preset अपना apply करेंगे, यहां पर देखें, preset आपका applied हो चुका है, यहां पर अगर exposure वगएर आप कम या ज परता चला जाएगा, exposure थोड़ा सा down कर लेंगे, क्योंकि skin texture पुरा पर आएगा, अगर आपको लगता है, अभी इसमें whiteness जादा है, तो यहां पर white का बार, option या, odd press करेंगे, और इसे back side में लेके जाएगे, तो यहां पर जो overcast exposure की, वो reduce हो जाएगी, इसे हम okay कर लेंगे, तो यहां पर देखें, चारों प्रिसेट्स अप्लाई हो चुगे, मैं 1st, 2nd, 3rd, सारी images आपको दिखा रहा हूँ, 1st, before and after, 2nd, before and after, 3rd, before and after, 4th, before and after, तो यह बहुत ही simple preset है, किसी भी image को color grade करने के लिए, जो brownish color में अगर करना चाहते हैं, तो उनके लिए या Ottoman color से related भी color थो करेंगे, वो आप HSM में जाके कर सकते हैं, जो आपका huge saturation sector होता है, वहाँ पर जाके आप chain कर सकते हैं, और और plugin के अंदर ही, दूसरा में कहना चाहूँगा, आप यह plugin and images, preset and images आप दोनों के दोनों description box में जाकर download कर सकते हैं, इसी तरीके के tutorials मैं और आपके सामनी लेकर आता र आउगा, तो बने रहें आप रिंस होस्ति फोटाग्रफी के साथ, चैनल को लाइक करें, सस्क्राइब करें, कमेंड करें, बेल आइकन ज़रूर दबादें, जिससे आपको समयबन notification मिलती रहे, उमीद करता हूँ यह tutorial आपको बहुत अच्छा लगाओगा, बहुत बहुत थ को बढ़ाई लगादें, सस्क्राइब करता हुआब सक्राइब करता होँ जित है यहाँ उपित है단ुक है, जिससेिए झाल को इशागी करें, स्क्राइब करें जोब थ 17 क्शची करें, तो नुम्यद कर दित रहें हैं, सबस्त्स्ति अफाना था रहें आपको ढ़ादें, सक्